नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Tejas Fighter Jet और Kaveri Engine के बारे में, क्योंकि दोस्तों जब इनकी डेवलपमेंट शुरू की गई थी तो इन दोनों को साथ में आना था, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं हो सका। तेजस जहां पर सफलता छू रहा है, आगे भी इसके प्रोजेक्ट चल रहे हैं, वहीं Kaveri Fighter Jet इंजन जो सफल नहीं हो सका और अभी भी इसके ऊपर कोई भी क्लैरिटी नहीं है कि ये आगे कहां तक जाएगा। तो क्या फ्यूचर है Kaveri Engine का Tejas Fighter Jet के साथ में, आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जहां तक तेजस है 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट है, वहीं दोस्तों Kaveri Engine जेट जो है वो low bypass twin spool turbofan jet engine होना था, जिसकी कि 80 किलो न्यूटन पावर होनी थी और साथ ही दोस्तों इसका अच्छा खासा थ्रस्ट टू वेट रेशो होना था और एक मॉडर्न फाइटर जेट कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से इसे तैयार किया जा रहा था, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हो सका। अभी हम बात करते हैं तेजस प्रोटोटाइप के ऊपर। तो दोस्तों गवर्नमेंट ने उन्नीस सौ तिरासी के अंदर Tejas Fighter Jet का प्रोग्राम शुरू किया, जिसके अंदर इसका डिज़ाइन और डेवलपमेंट होना था और बाद में दोस्तों इसके प्रोटोटाइप मैन्युफैक्चर होने थे और 8 से 10 साल का टाइम लिया गया था और 6 प्रोटोटाइप बनाए जाने थे। वहीं Kaveri Engine भी तैयार किया जाना था। डीआरडीओ को दोस्तों इसकी जिम्मेवारी दी गई थी और डीआरडीओ का एक क्लस्टर था जिसके अंदर aerial delivery R and D establishment थी, aeronautical development establishment and centre for airborne system, gas turbine research establishment, centre for military airworthiness and certification, ये सारे उसके क्लस्टर के अंदर आते थे। वहीं दोस्तों तेजस के ऊपर डीआरडीओ और एचएएल ने काम किया और इसके अंदर बहुत सी डेवलपमेंट हुई, जिसके अंदर जेट इंजन का air frame, multi mode radar, flight control system, digital electronic engine control, इसके अलावा Kaveri Engine का इंटीग्रेशन और कार्बन फाइबर टेक्नोलॉजी तक ये पहुंच गया था। और दोस्तों ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, क्योंकि हमारी कंट्री के पास उस समय ऐसी कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं थी, लेकिन फिर भी इस कटिंग एज टेक्नोलॉजी को हमने खुद डेवलप किया। और इसके अलावा जो अदर कंट्रीज थी एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर करने वाली, उनके पास फाइटर जेट इंजन का भी एडवांटेज था और उन्हें 3 डिकेड हो गए थे फाइटर जेट इंजन के साथ काम करते हुए। और दोस्तों 1985 में जो इंडियन एयरफोर्स ने अपनी रिक्वायरमेंट दी थी, उससे 220 लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट चाहिए थे। और दोस्तों ये फाइटर जेट एक मल्टी मिशन फाइटर एयरक्राफ्ट होना था, जिसके अंदर air combat offensive air support capability होनी थी, इसके अलावा हाई मैनूवरेबिलिटी होनी थी और साथ ही दोस्तों ये हमें एक एक्सटेंडेड एयर डिफेंस कवर देने वाला था किसी भी टैक्टिकल बैटल एरिया के लिए या फॉरवर्ड बेसिस के लिए। वहीं दोस्तों Kaveri Engine जो था वो जीटीआरई यानी गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट ने इसके ऊपर काम शुरू किया और इसका जो थ्रस्ट टू वेट रेशो था वो वैसा नहीं था जैसा हमें चाहिए था, इसलिए इसे तेजस प्रोग्राम से अलग कर दिया गया डीआरडीओ के द्वारा और इसके ऊपर कम से कम 4 दशक का समय ले लिया गया था।
और अब इस इंजन को दोस्तों यूएवी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और जो ये कमी आई है दोस्तों, ये हमें आगे जाके बहुत ज़्यादा खलेगी, क्योंकि अगर ये इंजन नहीं बना तो हमारे फाइटर जेट प्रोग्राम को पूरी सफलता नहीं मिलेगी, क्योंकि दोस्तों लोकल इंजन होना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि हमें पता है कि हमें हज़ारों की संख्या में ऐसे इंजन की ज़रूरत पड़ने वाली है। वहीं दोस्तों जब तेजस प्रोग्राम शुरू हुआ तो इसके अंदर भी बहुत सी दिक्कतें आई। इवन दोस्तों हमारे ऊपर एडवांस नेशंस ने जो हमारे ऊपर एक सैंक्शन लगा दी थी जिससे हमें ज़्यादा टेक्नोलॉजी ना मिल सके बाहर से, तो ये भी हमारे लिए प्रॉब्लम थी और उस समय फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही थी। और दोस्तों इंजन की प्रॉब्लम के साथ साथ इसके जो एवियोनिक्स और सब सिस्टम थे वो भी एयर स्टाफ रिक्वायरमेंट के हिसाब से बदल दिए गए थे, रिवाइज किए गए थे। तो हमें ऐसी इसके लिए ज़रूरत थी ताकि तेजस जो है वो उसका एक एज रहे अन्य देशों के फाइटर जेट के ऊपर। और इसके अंदर कई चीज़ें आती थी, जैसे दोस्तों air combat missile, multi mode radar, helmet mounted display. और दोस्तों तेजस मार्क वन के अंदर इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर कैपेबिलिटीज़ की बहुत ज़्यादा कमी थी, क्योंकि इसके अंदर सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर नहीं लगा था इसके ऊपर स्पेस न होने की वजह से। और इसके अलावा दोस्तों आईओसी लेवल और एफओसी लेवल की जो क्लियरेंस थी उसके अंदर भी बड़ी प्रॉब्लम्स थी। मार्क वन वाले तेजस ने 2013 के अंदर इनिशियल ऑपरेशनल क्लियरेंस ली, हालांकि इसके अंदर दोस्तों बहुत सी कमियां थी। इसके अंदर जो फ्यूल था वो कम था, इसके अलावा वेट इसका ज़्यादा था। तो फिर दोस्तों एफओसी लेवल के लिए इसके ऊपर ज़्यादा काम किया गया और अभी तेजस मार्क टू जो आएगा उसके अंदर ऐसी कोई भी कमी नहीं रहेगी। इसके अलावा दोस्तों तेजस की जो फर्स्ट स्क्वाड्रन 2016 में आई थी वो दोस्तों सोचा तो ये गया था कि मिग 21 को रिप्लेस करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। हमारी स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ लगातार घटती जा रही है। और 2009 के अंदर दोस्तों एडीए को तेजस नेवी के लिए भी बनाने का मौका दिया गया और उसके अंदर कई खासियत होनी थी, स्काई जंप, टेक ऑफ और इसके अलावा अरेस्टेड रिकवरी कॉन्सेप्ट भी उसके अंदर होना था, जिसके काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ट्रायल हुए और ये सफल भी रहा। तो दोस्तों ये 1980 की बात है जब Kaveri Engine और Tejas Fighter Jet इंजन साथ में इनके ऊपर काम शुरू हुआ। Tejas Fighter Jet सफल हो रहा है, Kaveri Engine के ऊपर नहीं हुआ। और दोस्तों उसी ये वही समय था जब इसरो ने भी अपने पहले satellite launch vehicle S L V three का एक्सपेरिमेंट किया और उसके अंदर सफल रहा। और उसके बाद में दोस्तों चंद्रयान और मंगलयान मिशन भी इसने खुद की अपने आप ही सफलता हासिल की है, किसी और से मदद नहीं ली है। तो ऐसे में हम दोस्तों इसका कंपैरिजन नहीं कर सकते, लेकिन ये ज़रूर कह सकते हैं कि बाकी भी संस्थाएं हैं जो सफल रही हैं और डीआरडीओ भी बहुत सी चीज़ों के अंदर सफल रही है। लेकिन दोस्तों अब अगर हमें आत्मनिर्भर होना है तो Kaveri Engine जेट के ऊपर काम करना ही होगा। और इसके ऊपर दोस्तों कुछ संकेत भी मिले हैं कि प्राइवेट इंडस्ट्री को साथ में मिला के इसके ऊपर काम शुरू हो सकता है। तो ऐसे में दोस्तों ये देखा जाएगा कि कब Kaveri Engine के साथ में तेजस आता है या कब हमारा Kaveri Engine सफल होता है। लेकिन दोस्तों ये मैंने एक कंपैरिजन के थ्रू आपको बताने की कोशिश की है कि कहाँ हम सफल रहे हैं और कहाँ हम सफल नहीं रहे हैं। धन्यवाद, जय हिंद।